जै मातारानी की आज इस वीडियो में हम रंभा अपसरा के द्वारा कहे हुए कुछ वचनों के बारे में बताएंगे जिसको सुनकर किसी का भी मन विचलित हो सकता है जब भी कोई साधक अपने मार्ग पर अग्रसर होता है तो अपसराएं स्वता ही उनके पास अपने दिव्य और श्रिंगारिक स्वरूप में प्रगट होकर अपनी मनमोह लेने वाली वानी के द्वारा साधक को अपनी और आकरशित करने का पूरा प्रयास करती है आज इस वीडियो में हम आपको रंभा अपसरा के कुछ ऐसे ही वचनों के बारे में बताएंगे जिनका प्रयोग रंभा अपसरा ने एक 16 वर्ष की आयू के समान दिखाई देने वाले ब्रम्भा अपसरा ने कहा कि हमारे शरीर में सौन्दरी के बताएंगे की हचारों धाराएं प्रवाहित होती रहती हैं जिसमें भीनी भीनी खुश्बु की लहरें निरंतर लहराती ही रहती हैं हम जहां देवलोक में रहते हैं वहां कभी भी कोई वृद नहीं होता है प्रती एक मार्ग पर नई नई मंजरी शोभाय मान होती हैं हर मंजरी पर कोयल अपनी सुमधुर वानी से सबका मनमोह लेती है जिस कारण से कई माननी इस्त्रियों का गर्व भी दूर हो जाता है उनका गर्व दूर होते ही पाँच बाड़ों को धारण करने वाले कामदेव मन को बेचैन बनाने लगते हैं हर घर में घुमती फिर्ती स्वर्ण लता जैसी उन सभी स्त्रियों के मुख पूर्णिमा के चंद्रमा के समान सुन्दर है उन मुख चंद्रों में नयन स्वरूप दो मचलियां दिखाई पड़ रही है और उन मीन स्वरूप नयनों में कामदेव स्वतन तरूप से विचरन कर रहे हैं उभरे हुए वक्षस्थल और पूरे अंग में चंदन का लेप की हुई चंचल आखों वाली ऐसी सुन्दर युवती का जिस उरूप ने प्रेम से आलिंगन नहीं किया उसका तो जन वियर्थ ही गया भोग की इच्छाओं से व्याकुल चंद्रमुखी अर्थात चंद्रमा जैसे सुन्दर मुख वाली जिनके अधर लाल रंग के हैं कोमल कमल के नाल जैसी गौर वर्ण की ऐसी कामिनी को जिसने अपनी छाती से नहीं लगाया उसका जीवन तो वियर्थ ही गया अनेक प्रकार के सुन्दर वस्त्रों और आभूशनों से सुसज्जित कपूर लौंग इत्यादी सुगंध से महत्ती हुई दिव्य शरीर वाली नवियोती को जिसने अपने दोनों हाथों से आलिंगन ना किया हो उसका जीवन तो वियर्थ ही है मधूर वचनों से अभिशिंचित करने वाली स्वर्ण के समान अंग कांती वाली जिसकी नाभी में जुमका लटक रहा हो चन्चल कमर वाली अपने नूपूर के द्वारा मधूर शब्द करने वाली नाक में मोती पहने सुन्दर नैनों वाली जिसके सिरके बाल सर्प की भाती तेड़े मेड़े कमर में शुशोबित हो रहे हैं ऐसी सुन्दरी का जिसने सेवन नहीं किया उसका जीवन तो व्यर्थ ही गया जिस पुरुष ने हेमंत रितु में कठोर और उभरे हुए स्तनों के भार से जुकी हुई पतली कमर वाली चन्चल और कटार जैसे नैनों वाली इस्त्री के साथ भोग नहीं किया उसका जीवन तो व्यर्थ ही गया जिसने अपनी युवावस्था में समस्त श्रिंगार और मनोविवाद करने में चतुर और कई तरह की लीलाओं को करने में कुशल और कोकिल कंठी कामिनी के साथ विलास ने किया हो उसका जीवन तो व्यर्थ ही है आनंद रूप नवयूती उत्तम धर्म का पालन करने और पुत्रादी पैदा करने में सहायक इंद्रियों को समस्त प्रकार के संतोष को प्रदान करने वाली ऐसी नारी जिस पूरुस के घर में ना हो उसका जीवन तो व्यर्थ ही है मित्रों रंभा अपसरा के द्वारा इस तरह के श्रिंगारिक और मन को विचलित कर देने वाले वचनों को सुनकर सोलह वर्स की आयोके सामान दिखाई देने वाले ब्रह्म ग्यानी ने कहा देवी जी आज हमें ये पहली बार पता चला कि नारी शरीर इतना ज्यादा सुन्दर होता है यह सारा ग्यान आपकी किलपा से ही संभव हुआ है यदि भगवत प्रेर जन्म में मुझे प्रभु कारे के इलावा कोई भी कारे दिखाई नहीं पड़ता है मित्रों इस तरह की वैरागे पूर्ण बातें सुनकर रंभा अपसरा अपने वचनों के द्वारा ब्रह्म ग्यानी को अपनी उर आकर्शित नहीं कर पाई और अंततु गत्वा पुनह अरिभाषा क्या होती है वह आप इस वीडियो में समझ गये होंगे आशा है इस वीडियो के द्वारा दी गई जानकारी आपको अवश्य ही पसंद आई होगी यदि हाँ तो पर हमारे इस वीडियो को लाइक और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें जै मातारानी की अरिभाषा क्या है अरिभाषा क्या है